अब देट रही है रीट न्यूट कवरें चितका विशे आप लोग जानते ही हैं कि दिल्ली के लोगों ने बहुत लंबा संघर्च करके दिल्ली के लोग वोट डालते हैं वोट डालके एक सरकार चुनते हैं और उमीद करते हैं कि वो सरकार उनके सपनों को उनकी ज़रुवतиц packs को पूरा करेगी और यही हमारा समविधान कहता है यही भारते जनतंत्रा लेकिन 2015 में जब हमारी सरकार बनी थी दिल्ली में तो फर्वरी में हमारी सरकार बनी और मई के महीने में तीन मात तीन महीने बाद मोधी सरकार ने एक नोटिफिकेशन जारी करके हमारी सारी शक्तियां चीन ली बिरोक्रेट्स के उपर जो कंट्रोल होता एक चुनी हुई सरकार का अफसर शाही के उपर अफिसर्स की ट्रांसफर पोस्टिंग कोई officer काम ना करे तो उसकी disciplinary proceedings गलत काम करे ब्रश्टा चार करे उसके खिलाफ action नई post create करना regularization करना ये सारी जितनी भी शक्तियां थी वो सारी शक्तियां उन्होंने एक notification जारी करके चीन ली दिली सरकार से आम आदमी पार्टी की सरकार से उसके बावजूद हमने काफी काम किया और इतना काम किया कि अगली बार फिर हम भारी भहुमत से जीते सत्तर में से बासक सीट आई हम लोगों के लेकिन आठ साल की कोट कचहरी की लड़ाई के बाद 11 मई को सुप्रीम कोट की समविधान पीठ ने कंस्टिटूशन बेंच ने 5-0 से फैसला दिया कि सारी शक्तियां चुनी हुई सरकार के पास होनी चाहिए अगर चुनी हुई सरकार के पास अफसर शाही पे कंट्रोल करने की शक्तियां नहीं होंगी तो वो सरकार काम नहीं कर सकती चुनिवी सरकार काम नहीं कर सकती और ये समविधान के खिलाफ है बहुत क्लियर ओर्डर था स्ट्रॉंग ओर्डर था हमें अपना अधिकार दिल्ली के लोगों को अपना अधिकार पाने में आठ साल लग गए लेकिन मोदी जी को आठ दिन लगे ग्यारा मई को सुप्रिंग कोट का ओर्डर आया और उन्निस मई को प्रधान मंत्री जी ने अध्यादेश पारित करके सुप्रिंग कोट के ओर्डर को कैंसल कर दिया पलट दिया उन्निस मई को क्यों किया उन्निस मई की शाम को पांच बजए सुप्रीङ कोट बंद हो गया Vacation हो गई सुप्रीङ कोट की पांच बजए vacation हो गया रात को दस बजए रात के अंधेरे में मोधी सरकार ने अध्यादेश जारी करके सुप्रीङ कोट का ओर्डर कैंसल कर दिया यही दिखाता है कि उनके दिल में काला था अगर वो दो दिन पहले सुप्रिंग कोट का अध्यादेश जारी करते हम सुप्रिंग कोट से जाके स्टे ले आते लेकिन अब सुप्रिंग कोट बन दे तो अभी हमें महीना पर रुकना पड़ेगा जब सुप्रिंग कोर्ट खुलेगा हम सुप्रिंग कोर्ट भी जाएंगे लेकिन यह अध्यादेश जब संसद के अंदर आएगा तो संसद में लोकसभा में तो BJP की मैजॉरिटी है लेकिन राज्यसभा के अंदर BJP के मैजॉरिटी नहीं है 238 में से 93 केवल BJP के हैं तो अगर सारी non-BJP पार्टियां मिल जाएं तो इस अध्यादेश को हराया जा सकता है इसे गिराया जा सकता है और अगर यह अध्यादेश गिर गया तो अब यह मान के चलिए कि 2024 का सेमी फाइनल हो जाएगा राज्यसभा के अंदर अगर इनका अध्यादेश बिल नहीं बन पाता और हार जाता है पूरे देश में बहुत स्ट्रॉंग मेसेज जाएगा कि मोदी सरकार दुबारा नहीं आ रही है मेरी अभी इसमें काफी विस्तार से चर्चा हुई माननी है अखिलेश जी से और मैं तहे दिल से उनका शुक्रियादा करता हूँ दिल्ली के लोगों की तरफ से दिल्ली के दो करोड़ लोगों के तरफ से अखिलेज जी का और उनकी समाजवादी पार्टी का मैं शुक्रियादा करता हूं कि उन्होंने हमें पूरा आश्वासन दिया है कि राज्यसभा के अंदर जब आएगा तो पूरे समर्थन करेंगे दिल्ली वालों का और इसका विरो और मेरे साथ लोकसभा में 2019 से मेरे साथ ही रहे अखिलेज जादव जी उनकी पार्टी के विधायगन आमादी पार्टी के नैश्ट कर्वीनर और दिली के मुख्यमंत्री अर्विन केज्रिवाल जी राजसभा में आमादी पार्टी के सांसद भाई संजे सिंग जी और एजुकेशन मनेश्टर दिल्ली के आतशी जी और आप सब पत्रगार और मेडिया के जितने भी प्रतने दिया हैं जैसा के अर्विन जी ने कहा जे लड़ाई सिर्फ दिली के लोगों की नहीं है जे लड़ाई 140 क्रोड लोगों के अधिकारों को बचाने की है एक तरफ तो हम biggest democracy in the world कहते हैं देश को और दूसरी तरफ लोगतंतर पर अध्यदेश की कुलहाड़ी चलती है गुवर्नर के जरिये तंग किया जाता है अगर इनकी सरकार बीजेपी की किसी राज्य में election से ना बने तो ये बाई election से बना लेते हैं उनके 30-40 खरीद लो बाई election करा लो सुबह सुबह तीन बज़े उठाओ गुवर्नर को ओथ लो उसके बाद देखते रो क्या होता है कि आपको किस के लिए भेजा है वहाँ पर आप तांग क्यों नहीं कर रहे है इलेक्टड गॉर्मेंट को तो इलेक्टड और सेलेक्टड में फरक जो है वो देश को करना है अगर दिली के लोग भी उसी तरह से वो डालते हैं जैसे यूपी के डालते हैं पंजाब के डालते दिली के लोगों दिली के मंत्री भी वही सब्धान की ओथ लेते हैं दिली के मंत्री दिली के मुख्य मंत्री वही सब्धान को फॉलो करते हैं पंजाब में भी वही होता है और दिली देश का दिल है वहाँ दिल्ली में मूल लिवासी जो हैं दिल्ली में पूरे देश के हैं यूपी से बहुत से लोग हैं दिल्ली में पंजाबी बहुत हैं दिल्ली में करनाटका से बहुत लोग हैं दिल्ली में महाराष्टरा से हैं आंद्रा से हैं उडिसा से बंगाल से देश के हर इसे से लोग दिल कार रहेगी फुल स्टेट को कौन सा काम करने देते हैं मैं अपनी एक्जाम्पल देता हूं पंजाब में 117 में से बांड में हमारे विधायक हैं और हमने इस पर बजट सेशन बुलाने के लिए राज्यपाल को पत्र लिखा उन्हें बजट सेशन बुलाने के लिए आपको बुलाने के लिए जाज़त देनी पड़ेगी उसके बाद कहा राज्यपाल ने कि जो भाशन मुझे लिखके दिया है जो बिधानसवा में पढ़ना होता है कि तो उसमें मैं माई गौर्मेंट नहीं कहूंगा तो जी हम फिर सुप्रीम कोड कहें जी तो सुप्रीम कोड ने क हैं यह बीजेपी के हेड़कॉर्टर बन चुके और जो रज्यपाल है नॉन बीजेपी स्टेट्स के वो स्टार कंपेनर बन गया है बीजेपी के तो ऐसा पहले अखलेश जी उनकी सरकारें भी जेल चुकी है ऐसा किसी भी प्रदेश के लिए अद्यदेश आ सकता है कि जी बस आप खतम हम शुरू तो यह लोगतंतर कहां गया अभी अमेरिका के जो बाइट हाउस के एक बुला रहे थे वो कह रहे थे भारत में लोगतंतर जीवत है वो वाइट हाउस से कह रहे थे यहां बुलाने की जुरूरता उनको जिस दिन ट्रंप जी आये थे उनकी पत्री ने का मैंने दिल्ली के स्कूल देखने हैं सरकारी स्कूल तब स्कूल को उनसे दिखाए गए केहरी वाल वाले एमसीडी वाले नहीं दिखाए गए क्यों उनको पता था क्या हाल चाल तो ऐसे मतलब आप सबकुर साथ लेके चलिए सबका साथ सबका जो जहां चुना गया है उसकी साथ दो सेंटर सरकार के पास शक्तियां हैं वो राज्यों के दिकार क्यों छीन रहे हैं हमारा डिएफ का पैसा नहीं दिया अभी तक हमारा GST रोक रखा है अभी तक हमारा National Health Mission का पैसा रोक लेते हैं हम यह पैसे नहीं देंगे यह नहीं देंगे यह सरकारें चलती हैं ऐसे क्या तो यह बहुत ही फैडल स्ट्रक्शल के लिए बहुत कतरनाक है और समाजबादी पार्टी अंदोलन से जेपी अंदोलन से निकले हुए नेता इसमें हैं और उन्होंने तो बहुत संकट देखे हैं देश पर तो आज जिस गरम जोशी से और जिस जो शिद्दत से हमें सम्मान दिया अखिलेश जी ने हमें इज़द दी उसके लिए बहुत आभारी हैं और हमें उमीद है कि लो गुंद मान कोई केजरी वाल जा कोई अकलेश जीतेगा नहीं इस लड़ाई में जीतेगा तो देश की एक सो चालीस क्रोड जनता जीतेगी दिली के मुख्यमंतरी अर्विन के सिवाल जी पंजाब के मुख्यमंतरी मान साब मैं सबसे पहले उनका स्वाहत करता हूं और उनक मैं उनको भरोसा दिलाता हूं कि दिली का आध्यादेश जो आया है वो एंटी डेमोकरिटिक है इस ओर्डेंस के जो सोच है वो एंटी डेमोकरिटिक है मैं आपको भरोसा दिलाता हूं कि समाजवादी पार्टी का पूरा साथ आपके साथ है साथ ही साथ जो आप अच्छा काम कर रहे हैं सिक्षा के छेत्र में स्वास के छेत्र में वो भारती जनता पार्टी को रास नहीं आरा अच्छे काम को बिगाड़ने का काम देश में अगर कोई काम कर रहा है तो वो भारती जनता पार्टी है और आपके अच्छे काम को और अच्छी सोच को देख करके घबरा रहे हैं उन्हें लग रहा है कि दिली की जनता कहीं साथ बढ़ते इस नाटा न कर दे बीजे पी को हमारे जितने भी सदर्स हैं वो आपके साथ होंगे बहुत धने बाद आपका क्यों एक क्यों थे झॉंधत जावाब